हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 21 वीडियो है इस चैप्टर का। पार्ट 21 में प्रश्नावली 6 F पे है और आज हम लोग कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न को देखने वाले हैं। कह रहा है प्रत्येक प्रश्न के चार उत्तर दिए हैं, सही उत्तर छांट कर लिखिए। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, समद्विबाहु त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने से बना त्रिभुज होता है। तो चलिए मैं यहाँ पर एक समद्विबाहु त्रिभुज ले लेता हूँ। ठीक है, ये समद्विबाहु त्रिभुज हो गया ए बी सी। हम लोग मान लेते हैं कि इसमें यहाँ ए बी जो है ना ए सी के बराबर है। समद्विबाहु त्रिभुज है तो दो भुजाएं बराबर होंगी। अच्छा, इनके भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मैं यहाँ ले लेता हूँ, यहाँ पे पी ले लेता हूँ, यहाँ क्यू ले लेता हूँ और यहाँ पर आर ले लेता हूँ और इनको मिला देता हूँ। समझिए, यहाँ हम लोग पढ़े हैं कि त्रिभुज के दो भुजाओं को दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा तीसरे भुजा के आधी होती है और समांतर भी होती है, हम लोग पढ़े हुए हैं। तो यहाँ से मैं यहाँ कह सकता हूँ कि पी क्यू जो होगा आधा हो जाएगा ए सी का और क्यू आर जो हो जाएगा आधा हो जाएगा किसका, ए बी का, आधा हो जाएगा आपके ए बी का, ए बी का आधा हो जाएगा, ये क्यू आर ए बी का आधा हो जाएगा। तो हम लोग देख रहे हैं कि ए बी ए सी के बराबर है, तो यहाँ से इसलिए हमारा जो पी क्यू है वह क्यू आर के बराबर आ जाएगा, पी क्यू क्यू आर के बराबर हो जाएगा। तो जब किसी त्रिभुज की दो भुजा बराबर हो तो कैसा त्रिभुज होता है, समद्विबाहु ही होगा। यानी हमें पता चल गया कि समद्विबाहु त्रिभुज की मध्य बिंदु है ना, समद्विबाहु त्रिभुज के भुजाओं के मध्य बिंदुओं से जो त्रिभुज बनता है वह भी आपका समद्विबाहु ही होता है। क्वेश्चन नंबर दो, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल यहाँ पे दिए हुए हैं। ठीक है, समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल दिया है। यदि पहले त्रिभुज की एक भुजा का वर्ग दिया हुआ है तो दूसरे त्रिभुज की संगत भुजा का वर्ग क्या होगा। तो हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज के क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है, ठीक है, वह उनके उन त्रिभुजों के संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। तो इसका दिया है पहले वाले का 24 सेंटीमीटर स्क्वायर और दूसरे वाले का हम लोग x मान लेते हैं, दूसरे वाले का निकालना है ना जी। चलिए, ये पहले से ही भुजा का वर्ग दिया हुआ है, ठीक है, भुजा का वर्ग दिया है, भुजा नहीं दिया है। अगर सिर्फ भुजा दिया होता तो यहाँ पे हम लोग वर्ग करते हैं इसका, लेकिन ये पहले से ही भुजा का वर्ग दिया है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से हम लोग काट सकते हैं, ये सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ से काटेंगे है ना, तो यहाँ से हो जाएगा 16 से काट सकते हैं, 16 दूना बत्तीस और 16 तिया अड़तालीस। यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो टू एक्स बराबर में हो जाएगा बहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर, ये जाएगा भाग में तो कितना आ जाएगा छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। दूसरे वाले संगत भुजा का वर्ग छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तीन नंबर का दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप दिया हुआ है, यदि पहले त्रिभुज का एक शीर्ष की ऊंचाई की माप 12 सेंटीमीटर है तो दूसरे त्रिभुज की संगत संगत ऊंचाई की माप क्या होगी। ठीक है, तो देखो एक्चुअल में क्या होता है, ये हम लोग पढ़े नहीं है, प्रमेय में भी नहीं था, ये जान लो कि जो त्रिभुज के दो समरूप त्रिभुज हो तो उनके परिमाप का अनुपात जो होगा उनके भुजाओं के अनुपात के बराबर होता है, ठीक है, या उनके संगत ऊंचाई के अनुपात के भी बराबर हो जाएगा। तो हम लोग सीधे लेंगे 30 सेंटीमीटर बाई में 20 सेंटीमीटर किसके बराबर हो जाएगा, तो यह बराबर हो जाएगा उनके, देखिए पहले त्रिभुज के शीर्ष की ऊंचाई की माप 12 दिया है, 12 सेंटीमीटर और बट्टा में दूसरे वाले को एक्स ले लेंगे। ध्यान रखना कि दो समरूप त्रिभुज के परिमाप का अनुपात जो होगा उनके संगत ऊंचाइयों के अनुपात के बराबर या उनके संगत भुजाओं के अनुपात के बराबर भी होता है। इसको काट सकते हैं, यहाँ दो बार में, यहाँ तीन बार में, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो तीन एक्स बराबर में चौबीस सेंटीमीटर हो जाएगा, ये तीन जाएगा भाग में तो तीन आठ चौबीस, आठ सेंटीमीटर आ जाएगा। आंसर में आपका आठ सेंटीमीटर एक नंबर है। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, कह रहा है यदि एक समकोण त्रिभुज ए बी सी में सी नाइन्टी डिग्री है, ए सी बराबर तीन सेंटीमीटर, बी सी बराबर चार सेंटीमीटर, तो सी से जाने वाले शीर्ष लंब की माप है इसमें से कौन सा होगा। तो देखिए आपके बुक में गलत दिया है, यहाँ पे दे दिया था आपका, यहाँ से माधिका माधिका दी हुई थी, तो माधिका काट कर आप वहाँ शीर्ष लंब कर लेंगे, ठीक है, गलत दिया हुआ है, मैं यहाँ पे फिगर बना लेता हूँ। यहाँ पे सी समकोण है तो ए बी और सी इसे ले लेते हैं, ठीक है। ए सी बराबर में तीन सेंटीमीटर, बी सी बराबर में चार सेंटीमीटर, तो सी से जाने वाला शीर्ष लंब क्या होगा, यह हो जाएगा। इसी को हमें निकालना है, तो इसी सी डी की लंबाई निकालनी है। तो अगर मैं त्रिभुज ए बी सी में देखूं तो यहाँ ए बी का स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, A C square plus B C square के, पाइथागोरस से हो जाएगा, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ए बी स्क्वायर बराबर में क्या आ जाएगा, तीन, यहाँ तीन हो जाएगा, तीन सेंटीमीटर का स्क्वायर प्लस में चार सेंटीमीटर का स्क्वायर, तो यहाँ नाइन सेंटीमीटर स्क्वायर और प्लस में सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर, यहाँ से आ जाएगा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ से ए बी का वैल्यू स्क्वायर आएगा रूट में तो आ जाएगा फाइव सेंटीमीटर, तो ये कितना हो गया, फाइव सेंटीमीटर हो गया। तो अगर हम बात करें त्रिभुज ए बी सी के क्षेत्रफल की, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल तो लिख सकते हैं एक बटा दो आधार गुने ऊंचाई हो जाएगा, तो आधार हम लोग बी सी ले लेते हैं और ऊंचाई हम लोग ए सी ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से एक बटा दो चार सेंटीमीटर गुना में तीन सेंटीमीटर, इसे काट देंगे दो बार में छः सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ये क्षेत्रफल हुआ। लेकिन अगर यही क्षेत्रफल हम लोग इसको आधार लेके चले तो एक बटा दो आधार आपका ए बी होगा और ऊंचाई आपका सी डी हो जाएगा।
ठीक है, तो एक बटा दो ए बी की जगह पे पाँच सेंटीमीटर और गुना में सी डी बराबर में छः सेंटीमीटर स्क्वायर। तो सी डी बराबर में हो जाएगा छः गुना दो और बटा में पाँच, भाग वाला गुना में चला गया और गुना वाला भाग में आ गया, तो यहाँ पे बारह बट्टा पाँच हो जाएगा, बारह बट्टा पाँच सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ से दो दशमलव चार आ जाएगा, दो दशमलव चार सेंटीमीटर। आपका ऑप्शन वन ही होगा, आप सुधार कर लेना, आपके बुक में दो पॉइंट पाँच कर दिया गलती से। चलिए अगला क्वेश्चन पाँच नंबर देखिए, चित्र में पी क्यू आर त्रिभुज पी क्यू आर के कोण Q P R Q P R का अर्धक जो है पी एल है, अर्धक यानी इन दो, इस कोण को दो बराबर भागों में बांट रहा है। आधार क्यू आर से एल पर मिलता है, देख रहे हैं एल पे मिलता है। तो हमारे पास पी क्यू दिया है तीन सेंटीमीटर, पी आर दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर, हमें क्यू एल और एल आर का अनुपात निकालना है। तो हम लोग जानते हैं कि किसी त्रिभुज के कोण का जो अर्धक होता है और अर्धक जो होता है वह क्या करता है, तो उस कोण को बनाने वाली भुजा का अनुपात और वो सामने वाली भुजा को जो काटता है उनका अनुपात बराबर कर देते हैं, यही ना हम लोग पढ़े हुए हैं जी। तो यहाँ से क्यू एल और एल आर का अनुपात किसके बराबर हो जाएगा, आपके पी क्यू और पी आर के अनुपात के बराबर होगा, यानी कि ये तीन सेंटीमीटर और ये आपका पाँच सेंटीमीटर, तीन अनुपात पाँच हो जाएगा, यानी कि आपका एक नंबर ही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, क्या रहा है, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए ई एफ समरूप है। देख लीजिए ए बी सी समरूप है, त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज ए ई एफ के। तो हम लोग जानते हैं कि अगर समरूप हो त्रिभुज तो उनके संगत कोण बराबर होंगे। तो पूछ रहा है कि ए ई एफ किसके बराबर होगा, एंगल ए ई एफ किसके बराबर होगा। तो इसी के संगत यहाँ देखो ए ई एफ त्रिभुज दिया है तो कोण हमने ए ई एफ लिया है, तो यहाँ भी उसी तरह से एंगल आपका ए बी सी ही हो जाएगा, तो एंगल ए बी सी के बराबर हो जाएगा। कितना सिंपल है, कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। इसी के हमें संगत नाम लेने होंगे ना यहाँ भी। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, त्रिभुज ए बी सी में ए बी सी में सी ए और सी बी के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा डी है, डी है, डी ई का वैल्यू दिया है तीन सेंटीमीटर, तो पूछ रहा है ए बी का। तो हमें पता है कि किसी त्रिभुज के दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा जो होती है वो तीसरे भुजा की आधी होती है। तो इसका मान दिया है तीन सेंटीमीटर और तीन centimetre equal to one by two of A B, ये जाके उधर गुना करेगा तो छह सेंटीमीटर हो जाएगा ए बी का मान। चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं अगले पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में कह रहा है दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप यहाँ पे दिए हुए हैं, पहले और दूसरे त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात। देखो जो आपके परिमाप दिए हैं ना, परिमाप दिए हैं तो परिमाप का जो अनुपात होता है, समरूप त्रिभुज के परिमाप का अनुपात उनके संगत भुजाओं के अनुपात के बराबर होता है। ठीक है, तो अगर इनका जो अनुपात निकालेंगे वह किसके बराबर हो जाएगा? तो इन त्रिभुजों के संगत भुजाओं के अनुपात के बराबर हो जाएगा। तो संगत भुजा का अनुपात हमें चार अनुपात पांच मिल गया। तो संगत भुजा का अनुपात का वर्ग जो होता है उनके क्षेत्रफल का अनुपात होता है। तो इसका वर्ग कर देंगे तो चार का स्क्वायर सोलह, पांच का स्क्वायर पच्चीस, सोलह स्क्वायर सोलह अनुपात पच्चीस हो जाएगा। समझ गए ना? ऑब्जेक्टिव है इसलिए मैं आपको शॉर्ट में समझा रहा हूं। हमें पता है कि दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप जो होते हैं उनके संगत भुजाओं के अनुपात के बराबर होते हैं। तो जो इनका अनुपात आएगा वही संगत भुजा का अनुपात होगा, और संगत भुजा का अनुपात का वर्ग जो करेंगे वही उनके क्षेत्रफल का अनुपात आ जाएगा। समझ गए? क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए, ए बी सी डी एक वर्ग है। आपके फिगर में ये वर्ग नहीं दिख रहा है लेकिन मान लेते हैं कि वर्ग है। तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल क्या होगा? ए बी सी का क्षेत्रफल क्या होगा? ठीक है, और यहाँ ए सी दिया हुआ है, इसका एक विकर्ण दिया है, ठीक है, इसका विकर्ण दिया है। तो यहाँ आपको पता है कि ये समकोण होता है, वर्ग का जो विकर्ण होता है एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं। अच्छा, ये टोटल बीस रूट दो है, तो इसका आधा और इसका आधा, यहाँ पे हम लोग वो ले लेते हैं। तो अगर मैं बात करूं वर्ग की, तो वर्ग के अंदर क्या होता है? वर्ग का विकर्ण बराबर होता है, समझे ना? वर्ग का क्या होता है? विकर्ण बराबर होता है। तो ये बीस रूट दो है तो ये भी बीस रूट दो हो जाएगा। तो हम लोग विकर्ण, तो ये आधा हो जाएगा दस रूट दो और ये आधा हो जाएगा दस रूट दो, ठीक है। विकर्ण के आधार पर भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं त्रिभुज ए बी सी इसके क्षेत्रफल की बात करूं तो एक बटा दो आधार आपका बीस रूट दो और गुना में ऊंचाई यह आपकी हो जाएगी दस रूट दो सेंटीमीटर स्क्वायर, समझे ना? इस त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार और गुने में ऊंचाई, इसको काट देते हैं दस बार में, तो दस दही यहाँ सौ हो जाएगा और रूट दो रूट दो दो, यानी कि दस यहाँ पे सौ में गुना होगा दो से तो दो सौ सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ से क्षेत्रफल आ जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, वर्ग का विकर्ण दिया है, वर्ग का विकर्ण दिया हुआ है, विकर्ण कितना दिया है बीस रूट दो सेंटीमीटर। तो हम लोग जानते हैं इसका रूट दो गुना भुजा होता है फॉर्मूला वर्ग के भुजा का, वर्ग के विकर्ण का, बीस रूट दो सेंटीमीटर। तो यहाँ से ये कट जाएगा, तो भुजा कितना आ गया बीस आ गया, भुजा बीस सेंटीमीटर आ गया। तो हम लोग वर्ग का क्षेत्रफल जानते हैं क्या होता है, भुजा का स्क्वायर होता है ना जी। तो यहाँ पे 20 सेंटीमीटर का स्क्वायर यानी कि 400 हो जाएगा। और टोटल क्षेत्रफल जब 400 हो गया तो इस उसके आधे की बात करेंगे, ये त्रिभुज उसके आधे का क्षेत्रफल होगा ना, वो 200 हो जाएगा। ऐसे भी देख सकते हैं। दस नंबर सही उत्तर चुनकर उसका औचित्य दीजिए। त्रिभुज ए बी सी में ए बी छह रूट तीन, ए सी बारह सेंटीमीटर और बी सी छह सेंटीमीटर है, तो एंगल बी क्या होगा। तो हम लोग यहाँ पे देखिए समझिए, हम लोग क्या करेंगे कि छोटी भुजा के वर्गों का योग करके देखेंगे, A B square plus B C, तो यही ना दोनों छोटी भुजा दिख रही है, तो ये छः रूट तीन का स्क्वायर और प्लस में छः का स्क्वायर, तो यहाँ से आ जाएगा छः का स्क्वायर छत्तीस, रूट तीन का स्क्वायर तीन, तो एक सौ आठ आ जाएगा। और यहाँ पे ये छत्तीस, इन दोनों को जोड़ेंगे एक सौ चौवालीस, जो कि बारह का स्क्वायर हो जाएगा। तो बारह यानी कि एसी के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। तो हम लोग देख रहे हैं कि त्रिभुज के अंदर दो भुजा के वर्गों का योग तीसरी, एक तीसरी भुजा और ये उसके वर्ग के बराबर हो रहा है। तो तीसरी भुजा के सामने वाला कोण समकोण होगा, यानी कि एसी वाले, एसी के सामने कौन वाला, कौन वाला कोण पड़ेगा, एंगल बी ना आएगा जी, तो एंगल बी क्या हो जाएगा, समकोण हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। समझ गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं 11 नंबर। आकृति में पीएस जो है ना, पीएस एंगल क्यू पी आर का समद्विभाजक है, क्यू पी आर का समद्विभाजक है, यानी इसको ये दो बराबर भागों में बांटता है। तो ये हमें सिद्ध करना है। तो हम लोग पढ़े हुए हैं ना, प्रमेय के रूप में ही एंगल बाइसेक्टर थ्योरम के रूप में मैंने आपको बता रखा है, पार्ट थर्ड वीडियो में शायद या फोर्थ वीडियो में आपको प्रूफ करा रखा है इस तरह से एक प्रमेय के रूप में। चलिए इसको देख लेते हैं फिर से। दिया है त्रिभुज पी क्यू आर में पी एस जो है ना एंगल क्यू पी आर का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें, सिद्ध करना है कि क्यू एस बटा में एस आर बराबर हो जाएगा पी क्यू बटा में पी आर के। देख लीजिए क्यू एस बटा में एस आर बराबर हो जाएगा पी क्यू बटा में पी आर के, ये हमें सिद्ध करना। तो इसमें हमें रचना करनी होगी, वहां भी मैंने की थी। हम लोग क्या कर देते हैं कि ये जो आपका पी एस देख रहे हैं या एस पी जो देख रहे हैं, इसी के समांतर एक ऐसे लेके जा रहे हैं, ठीक है, और इसको हम लोग आगे बढ़ाकर इससे मिला दे रहे हैं इस तरह से, समझे। तो ये हमने रचना में किया है। यहाँ पे कोई बिंदु देते हैं, टी देते हैं, ये रचना की हुई है तो इसको हम लोग डॉटेड कर देते हैं और यहाँ पे हम लोग लिख देंगे, ठीक है, लिखेंगे कि क्यूपी को टी तक बढ़ाया तथा तथा आर से टी को मिलाया, जहां ये आपका टी आर जो है ना, टी आर समांतर है पी एस के, जहां यह टी आर पी एस के समांतर है, ये हमने किया है रचना में। चलिए अब इसका प्रमाण देखिए, बहुत सिंपल सा है। हम लोग देख रहे हैं कि पी एस जो है ना एंगल क्यू पी आर का समद्विभाजक है, समद्विभाजक है। तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं यह कोण इस कोण के बराबर, तो लिख सकते हैं कि एंगल क्यू पी एस बराबर में एंगल R P S, Q P S और ये आर पी एस बराबर हो जाएगा। इसको समीकरण एक मान लेते हैं। चलिए अब यहां से एंगल क्यू पी एस बराबर में एंगल पी टी आर हो जाएगा, एंगल क्यू पी एस बराबर एंगल पी टी आर, ये बराबर हो जाएगा। क्यों होगा? तो संगत कोण का युग्म से, संगत कोण से क्यों? क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि हमने दिखाया है कि आपका यह टी आर जो है ना समांतर है पी एस के, तो टी आर ये पी एस के समांतर है, तो ये संगत कोण के युग्म आपस में बराबर नहीं हो जाएंगे। अच्छा, उसी तरह से हम लोग एक कोण अगर बात करें आर पी एस की, आर पी एस की यह, तो यह इसके बराबर हो जाएगा, किसके बराबर हो जाएगा? एंगल पी आर टी के। कैसे हो जाएगा? इसको समीकरण दो मान लो, इसको समीकरण तीन मान लो। तो ये समीकरण तीन में ये बराबर कैसे हो रहा है? तो देख रहे हैं यह इसके समांतर है, तो ये तिर्यक रेखा काम करेगा, ये दोनों एकांतर अंतः कोण हो जाएंगे, एकांतर अंतः कोण के युग्म यहाँ बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि यह इसके समांतर है, समझे ना। अब इन तीनों समीकरणों से हमें क्या देखने को मिल रहा है? हम लिख सकते हैं समीकरण एक, दो तथा तीन से हम लोग देख रहे हैं कि ये समीकरण एक में देखिए यहाँ पे Q P S R P S के बराबर है, तो ये दोनों भी बराबर हो जाएंगे। एंगल पी टी आर जो होगा, एंगल पी टी आर जो होगा बराबर हो जाएगा एंगल पी आर टी के, P T R P R T, यानी यह कोण इस कोण के बराबर है। तो ये त्रिभुज के अंदर दो कोण बराबर हो गए तो ये भुजाएं भी बराबर हो जाएंगी, तो इसलिए यहां से हो जाएगा पी आर जो होगा या पी टी जो होगा वह पी आर के बराबर हो जाएगा। पी टी या पी आर ये एक दूसरे के बराबर हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज में समान कोणों की समान कोणों की सम्मुख भुजाएं सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। ठीक है, चलिए अब चलते हैं हम लोग इस पूरे त्रिभुज में। ठीक है, चूंकि हमारे पास टी आर जो है ना समांतर है पी एस के रचना से, ठीक है, टी आर समांतर है पी एस के, तो हम लोग ले सकते हैं इसमें यह भुजा ले लेते हैं और इसमें यह भुजा ले लेंगे, इसमें यह भुजा लेंगे, यह भुजा लेंगे। किस प्रमेय से? थेल्स प्रमेय से। लिख सकते हैं थेल्स प्रमेय से यहाँ पर क्यू एस क्यू एस बटा में एस आर बराबर हो जाएगा पी क्यू बटा में पी टी। देख लो ये इसके समांतर है ना जी, तो क्यू एस बटा में एस आर बराबर हो जाएगा पी क्यू बटा में पी टी के। तो यहाँ पी टी किसके बराबर है, पी आर के बराबर है। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं क्यू एस बटा में एस आर बराबर में पी क्यू बटा में पी आर। यही नाम में दिखाना था, समझ गया ना। तो ये हमारा प्रमाणित हो गया। अब इसके बाद थोड़े लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन है तो उसको नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है PATH FINDER CLASSES Chapra, दूसरा है आपका भारती भवन रविकांत सर, भारती भवन रविकांत सर, और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर अब आप जाकर सारे चैप्टर्स के सारे वीडियोस के जितने भी आपको नोट्स की जरूरत होगी सब कुछ अवेलेबल है। तो गूगल पे जाकर सर्च करिए W W W dot Ravikant sir dot in.